Welcome to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम class_12 का जो इतिहास का फर्स्ट चैप्टर है ईंटें मनके तथा अस्थियाँ, उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। ये क्वेश्चन आपका jac board द्वारा जारी किया गया जो मॉडल question bank है उसमें से लिया गया है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की 90% से भी अधिक संभावना है, तो इसको एंड तक जरूर देखिए। तो इसका जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इस चैप्टर का वो है, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका अलेक्जेंडर कनिंघम। दूसरा जो क्वेश्चन है वह है, हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खोज की गई? तो सर्वप्रथम जो स्थल की खोज की गई थी वो थी हड़प्पा। तीसरा क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के किस नगर में दुर्ग दीवार से घिरा हुआ नहीं था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, लोथल। ठीक है, उसके बाद जो चौथा क्वेश्चन है वो है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ मिले? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। पाँच नंबर जो क्वेश्चन है वो है, सिंधु घाटी सभ्यता में शिल्प उत्पादन का एक प्रमुख केंद्र क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चुनहुदड़ो। ठीक है, ऑप्शन डी। छह नंबर क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया की प्रलेखों में मेलुहा शब्द का प्रयोग किस सभ्यता के लिए किया गया? तो मेलुहा शब्द का जो प्रयोग था वो हड़प्पा सभ्यता के लिए किया गया था। सात नंबर जो क्वेश्चन है वह है, लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल गुजरात राज्य में स्थित है। आठ नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा जो है वो रावी नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, नौ नंबर क्वेश्चन, सिंधु घाटी के निवासियों को सोना कहाँ से मिलता था? तो वे लोग सोना कर्नाटक से प्राप्त करते थे। दस नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह का प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो बंदरगाह का जो ये प्रमाण है वो कालीबंगा से मिलता है। ठीक है, ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है वो है, हड़प्पा सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं था? तो चीन के साथ कोई संबंध नहीं था व्यापारिक हड़प्पा सभ्यता के लोगों का। बारह नंबर जो क्वेश्चन है वो है, जुते हुए खेत का प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो इसका जो प्रमाण था वो कालीबंगा से मिला था। तेरह नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा वासियों को लाजवर्त मणि कहाँ से मिलता था? तो ये होगा सोरतुघई। ठीक है, चौदह नंबर क्वेश्चन, क्षेत्रफल के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था? तो मोहनजोदड़ो। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता की लिपि की मुख्य विशेषता क्या थी? तो हड़प्पा सभ्यता की जो लिपि की मुख्य विशेषता है वो है यह दाएं से बाएं और लिखी जाती थी, यानी दायां तरफ से शुरू होता था और बाएं तरफ में आके खत्म होता था। यानी उर्दू जिस भाषा में लिखा जाता है, जिस तरह से उर्दू लिखा जाता है, उस तरह से ये भी भाषा शुरू हुई थी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऑब्जेक्टिव देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल को और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।